Are 14 weeks out. That's an announcement right there. I'm going to be doing Toronto Pro Show.
On stage कितना था हमारा?
वो स्टेज हमारा था 85, 86, 88 चल रहा था एक दिन बाद फिर एक गिर गया।
एटी हाँ हाँ। हाँ तो हमारा नब्बे किलो के आसपास आ जाएगा इस बार।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त हर्ष पांडे। bhuwan Chauhan ने अपने नेक्स्ट प्रो शो के विषय में अपडेट दे दी है एंड Abhishk Yadav का Sheru Classic का क्या प्लान है, इसकी कंप्लीट अपडेट लेके आ चुके हैं। प्लस आज हम बात करेंगे yudhveer Dagar एंड ravi Pawar के लेटेस्ट फिजिक अपडेट के विषय में। एंड वीडियो के एंड में हम देखेंगे कि Arnold Classic में सभी डिवीजन के कौन कौन विनर थे और किस बॉडी बिल्डर को क्या अवार्ड मिला है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पहले बॉडी बिल्डर हैं yudhveer Dagar और yudhveer Dagar अपने लेटेस्ट फिजिक अपडेट शेयर करते हुए इस वीडियो को शेयर करते हैं जिसमें आप इनके कंप्लीट अपर बॉडी देख सकते हैं। आप यहां पर देख सकते हैं कि Yudhveer Dagar lean muscle mass gain कर रहे हैं। आपको यहां पर इनके एब्डोमिनल पार्ट में एब्स क्लियर रूप से विजुअल दिखेंगे। बॉडी में मसल मास भी काफी अच्छी कंडीशन में है। हम आपको बताना चाहते हैं कि yudhveer Dagar classic physique division से Sheru Classic में पार्टिसिपेट करने वाले, ये देखिए आप इनके ऑब्लिक की भी कंडीशन देख सकते हैं कि मतलब कि इनके बॉडी में जो फैट है वो काफ़ी कम है, मतलब कि लीन मसल मास ही गेन कर रहा है। और अभी भी इनके पास दो से तीन महीने का टाइम है, क्योंकि जो कंपटीशन वो अपना Sheru Classic वो जून मंथ में 16 से 18 जून के बीच में दिल्ली में होने वाला है। तो आप लोगों को yudhveer Dagar की इस कंडीशन को वो भी मार्च महीने में देख के क्या लगता है, क्या yudhveer Dagar classic physique division में गोल्ड मेडल जीत के प्रो कार्ड की फाइट में उतर पाएंगे कि नहीं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है ravi Pawar. ravi Pawar ने अपनी फिजिक अपडेट तो नहीं दी, लेकिन उन्होंने अपने वर्कआउट से रिलेटेड एक वीडियो शेयर करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप इनकी शोल्डर की कंडीशन, बाइसेप ट्राइसेप की कंडीशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, वेंस क्लियर रूप से विजुअल हो रही, आर्म्स कितने बड़े दिख रहे हैं। दूसरे वीडियो में वो दूसरा वीडियो में अपना वर्कआउट से रिलेटेड शेयर करते हैं। ये देखिए आप इनकी कंप्लीट आर्म्स की कंडीशन देखिए कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही। इनके वर्कआउट और आर्म्स की कंडीशन देख के समझ में आता है कि ये अपनी बॉडी में लीन मसल मास गेन कर रहा है, बॉडी कंडीशन टॉप नॉच पर लग रही। तो आप लोग क्या लगता है, क्या इस बार ravi Pawar Sheru Classic में मैन फिजिक डिवीजन में गोल्ड मेडल जीत के प्रो कार्ड की फाइट में उतर पाएंगे कि नहीं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा हम आपको बताना चाहते हैं कि ravi Pawar अपने पिछले वाले शो में मैन फिजिक डिवीजन में सिल्वर मेडल जीते थे और उस शो को जो गोल्ड मेडल जीते थे वो जीते थे सुंदरम। हम उनके भी अपडेट लेके आए हैं। सुंदरम भी अपने लेटेस्ट फिजिक अपडेट शेयर करते हुए वो अपनी अपर बॉडी की फ्रंट एंड बैक दोनों की पिक शेयर करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इनकी फ्रंट बॉडी के विषय में बात कर लेते हैं। आप यहाँ पर इनके चेस्ट की कंडीशन देख सकते हैं कि चेस्ट कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है, मतलब कि चेस्ट ह्यूज दिख रहा। एब्डोमिनल पार्ट में एब्स भी क्लियर रूप से विजुअल हो रहे, बॉडी में फैट परसेंटेज भी काफ़ी कम है। एंड जब हम दूसरी पिक के विषय में बात करते हैं, मतलब कि इनके बैक के विषय में बात करते हैं, तो आप यहाँ पर इनके बैक की कंडीशन देख सकते हैं कि बैक वाइड दिख रहा एंड आप बॉडी में चाहे फ्रंट बॉडी या फिर बैक बॉडी, बॉडी में सेपरेशन देख सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग क्या लगता है, क्या सुंदरम अगेन ravi Pawar को Sheru Classic में मैन फिजिक डिवीजन में बीट कर पाएंगे कि नहीं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन हम आपको एक ध्यान देने वाली बात बता देते हैं कि ये बॉडी बिल्डर मतलब कि सुंदरम और ravi Pawar जिस लाइनअप में खेलते हैं उसमें ही खेलते हैं Abhishk Yadav. और abhishk Yadav भी इन दोनों बॉडी बिल्डर को बीट करके ऑलरेडी गोल्ड मेडल जीत चुके। तो क्या सुंदरम इस बार abhishk Yadav को बीट कर पाएंगे? क्या ravi Pawar सुंदरम और abhishk Yadav को बीट करके गोल्ड मेडल जीत पाएंगे कि नहीं, ये देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। आप लोगों के इन तीन बॉडी बिल्डर में से कौन सा फेवरेट बॉडी बिल्डर है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। अब दोस्तों हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है abhishk Yadav. Abhishk Yadav का Sheru Classic के लिए क्या प्लान है, उनका ऑन स्टेज वेट कितना होगा, क्या ये क्लासिक फिजिक में पार्टिसिपेट करने वाले कि नहीं, इसके विषय में उन्होंने मुकेश सिंह गहलोत से क्या डिस्कशन किया है, इसकी कंप्लीट अपडेट लेके आ गए। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
चेस्ट पे भी है तो एक डेढ़ किलो मसल मास और हो सकता है तीन हफ्ते हमारे पास।
हाँ मैं लास्ट टाइम 91 गया था, अभी 93 गया था।
हाँ, ऑन स्टेज कितना था?
ये नहीं मैं बता रहा हूँ।
नहीं, ऑन स्टेज कितना था हमारा?
वो स्टेज हमारा था 85, 86, 88 चल रहा था, एक दिन बाद फिर एक गिर गया था।
एटी। हाँ हाँ हाँ, तो हमारा नब्बे किलो के आसपास आ जाएगा इस बार, ठीक है। हाँ सही है।
क्लासिक भी देखा
क्लासिक नहीं खेलना।
वैसे देखो।
तो चलिए abhishk Yadav की तरफ से ऑफिशियल रूप से कंफर्म हो गया कि वो केवल मेंस फिजिक डिवीजन में ही पार्टिसिपेट करने वाले Sheru Classic में, क्लासिक फिजिक डिवीजन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। इनका ऑन स्टेज वेट रहेगा 90 केजी के आसपास। तो आप लोग क्या लगता है, क्या abhishk Yadav अपने इस कंडीशन के साथ 90 केजी के ऑन स्टेज वेट में क्या ये Sheru Classic में मेन फिजिक डिवीजन में गोल्ड मेडल जीत पाएंगे कि नहीं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर हैं bhuwan Chauhan. अब bhuwan Chauhan ने अपने नेक्स्ट प्रो शो के विषय में अनाउंसमेंट कर दिया कि वो जून से जुलाई के बीच में दो प्रो शो खेलने वाले हैं और अपने लेटेस्ट फिजिक अपडेट शेयर करते हुए इस वीडियो को शेयर करते हैं जिसमें आप इनकी कंप्लीट अपर बॉडी कंडीशन देख सकते हैं कि वो अपने लीन मसल मास में फोकस कर रहे हैं। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि वो अपने लीन मसल मास में फोकस करेंगे एंड वो अपने जो उनके वीक पॉइंट है जैसे कि चेस्ट और बैक, वो इसमें काम करने वाले और इसका रीजन भी उन्होंने बताया कि वो क्यों अपने चेस्ट, बैक और अपने वेस्ट में काम करेंगे। इसका एग्जांपल देते हुए उन्होंने कहा कि वो Erin Banks के नियम पे चलने वाले हैं, जैसे कि जो प्रेजेंट टाइम का स्टैंडर्ड है, मतलब कि Erin Banks की फिजिक जिस प्रकार से वो उस प्रकार से bhuwan Chauhan अपनी बॉडी में चेंजेस करने वाले हैं। इसके विषय में bhuwan Chauhan ने क्या कहा आप उसको भी सुन सकते हैं। फिर उसके बाद bhuwan Chauhan ने अपने नेक्स्ट प्रो शो के विषय में क्या अपडेट दी है, अपनी फिजिक की कंडीशन के विषय में क्या बताया, इसका कंप्लीट वीडियो हम देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे भी इसी प्रकार से बॉडी बिल्डिंग और बॉडी बिल्डर से सबसे पहले अपडेट्स पाने के लिए।
I just don't wanna grow my arms anymore because अब जो थोड़ा look है men's physique का, it's more streamlined. So I really need to focus more and completely on my chest and back. Like arms, yeah, like I definitely need, as a long, as a tall guy, I need, uh, more size because of long arms. But that's not the priority because अब जो standard है, that's obviously Erin Banks, he's the champ. So you gotta Um, जो उसकी physique है, that's the standard, and he doesn't have big arms. He has really good back and chest. So that's my goal. Small waist with big chest and back. So up that's my goal, and, uh, उसी की वजह से I'm trying to put on some little bit more size in my back, uh, especially lats. But.
जैसे कि हमने आप सभी से बोला था कि वीडियो के एंड में Arnold Classic में कौन विनर बना है, कौन क्या अवार्ड पाया, इन सब चीज़ के विषय में बताएंगे। तो हमारी जो पहली डिवीजन है वो है मेंस फिजिक डिवीजन, इसके विनर है Erin Banks और इसके जो टॉप सिक्स विनर है आप इनके लिस्ट यहाँ पर देख सकते हैं। Next division open body building winner Samson Dauda, top six winner list आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम कुछ अवार्ड के विषय में बात कर लेते हैं जो कि Arnold Classic में मिले हैं। Life time achievement award Flex Wheeler पाए हैं, most muscular award Nick Walker and best poser award Andrew Jacked पाए हैं। तो दोस्तों इसके अलावा यदि आप लोगों को इन सभी Arnold Classic से रिलेटिव अपडेट से संबंधित वीडियो चाहिए तो वो हमने अपने चैनल में सभी प्रकार के अपडेट दे दी है। Open body building, men's physique, Flex Wheeler ने क्या स्पीच दी है ऑन स्टेज Arnold Classic में, इन सब के वीडियो में डले हुए हैं, तो आप जाइए हमारे चैनल में आराम से देख सकते हैं। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा और आप लोगों को आगे भी इसी प्रकार से बॉडी बिल्डर और कॉम्पिटिशन से रिलेटिव सबसे पहले अपडेट चाहिए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लस बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिएगा कि हम जैसे भी कोई भी न्यू वीडियो डाले तो वो वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching, like and subscribe.
Big Ramy.
Ó, o Big Ramy.
Yeah, as he was better tonight. You know, Ramy came back better tonight, but last night, you know, you got you got to remember they combined both scores.
É, ele sabia que não ia ganhar, né?
He was behind Sean last night.
So, yeah, last night I think he was behind Sean. I think they moved him ahead today. And I think Andrew was just a little bit too far ahead for him to catch up.